पोषण ट्रैकर पे आप सभी को न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। आप लोग पोषण ट्रैकर पे यदि किसी भी लाभार्थी का नया पंजीकरण कर रहे हैं तो उसके उपरांत आपके पोषण ट्रैकर पे लाभार्थी दिखाई नहीं दे रहा है, यानी शो नहीं हो रहा है, तो आपको कैसे ठीक करना है। और सेकंड हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि पोषण ट्रैकर में आप सभी के गर्भवती महिला यदि पंजीकृत है एंड उनका डिलीवरी हो चुका है तो आपको उसको धात्री महिला में कैसे ट्रांसफ़र करना है, यानी आपको गर्भवती महिला से स्तनपान महिला में कैसे बदलना है। न्यू रजिस्ट्रेशन करने से पहले या फिर आपको गर्भवती से स्तनपान महिला में ट्रांसफ़र करना है तो आप लोग ऐसा करने से पहले अपने पोषण ट्रैकर का डाटा क्लियर कर लीजिएगा। तो आपको कैसे करना है, यहाँ पे आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप पे आएंगे, बाहर आपको दिखाई दे रहा है पोषण ट्रैकर का ऐप, इसको आपको हल्का सा प्रेस करना है, यानी आपको दबाना है। एंड उसके बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। हो सकता है कि आपके फ़ोन में कुछ और सेटिंग होगी, तो यदि आपके फ़ोन में इस तरह से आ रहा है तो आपको यहाँ पे छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा है, आपको इसे क्लिक करना है। यदि आपके सामने पोषण ट्रैकर को हल्का सा प्रेस करने के उपरांत यहाँ पे एफ इन्फो का ऑप्शन आ रहा है कहीं पे लिख के, तो आप लोग एफ इन्फो में जाइएगा। तो यहाँ पे मेरे फ़ोन में आइकन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, छोटा सा गोल राउंड दिखाई दे रहा है, मुझे इसे क्लिक करना है। और उसके बाद आपके सामने यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पे आपको चूज करना है स्टोरेज वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। एंड उसके बाद जो आपके पोषण ट्रैकर की डाटा है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। एंड यहाँ पे आपको देखना है कि आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे आपको इस तरह से ऐप डाटा कैश टोटल ये ऑप्शन तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसके साथ आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, clear data and clear cache. हो सकता है आपको स्टोरेज डिलीट का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे मेरे फ़ोन में क्लियर डाटा और क्लियर कैश का ऑप्शन नीचे की साइड आपको दिखाई दे रहे हैं दो, तो उसमें आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करना है। और यदि आपके फ़ोन में डिलीट स्टोरेज या डिलीट ऑल डाटा करके इस तरह से ऑप्शन आ रहा है तो आप लोग उस ऑप्शन को क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लियर डाटा वाले ऑप्शन को क्लिक करूँगी एंड उसके बाद आपको ओके करना है। यहाँ पे आपको ओके करने को बोलेगा तो आप लोग ओके कर लीजिएगा। ऐसा करने से आपका पोषण ट्रैकर का डाटा बिल्कुल भी डिलीट नहीं होगा, यानी आप लोग अपने पोषण ट्रैकर में जो भी वर्क अभी तक किए हैं वो बिल्कुल भी डिलीट नहीं होता है। और उसके बाद फिर से आप सभी को अपना पोषण ट्रैकर ओपन कर लेना है। और पोषण ट्रैकर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह से आगे बढ़ते जाना है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है आगे बढ़ने के लिए, तो आप लोग आगे बढ़ते जाइएगा। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर डन करना है। फिर यहाँ से आप लोग अपनी भाषा को सिलेक्ट कर लीजिएगा। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंड एम पिन दर्ज करके अपना पोषण ट्रैकर लॉगिन कर सकते हैं। और उसके बाद आप लोग होम पेज पे आ जाइएगा। तो यहाँ पे आपको जाना है बेनिफिशियरी में। तो यहाँ से आप लोग को जिस भी कैटेगरी में अपने लाभार्थी का नया पंजीकरण करना है तो आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि गर्भवती महिला से धात्री महिला में कैसे ट्रांसफ़र करना है।
यहाँ पे आप लोग को अभी दो गर्भवती महिला शो हो रहे हैं एंड लैक्टेटिंग मदर यानी स्तनपान महिला में एक भी संख्या शो नहीं हो रही है। तो यहाँ पे हमें जाना है, यहाँ पे आप लोग इस फोल्डर को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग इस लाभार्थी को माइग्रेट करने वाले हैं, यानी स्तनपान महिला में बदलने वाले हैं। तो आपको जिस भी लाभार्थी को धात, गर्भवती से धात्री में बदलना है तो आप लोग उस लाभार्थी के लास्ट में थ्री बिंदु दिखाई दे रहे हैं, आप लोग इन्हें क्लिक कीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे आना है, माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर। तो आप लोग इस ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह सा पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको जो जो डिटेल्स मांगी जा रही है आप लोग उसको फिल कीजिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट ऑफ डिलीवरी यानी उनकी प्रसव तिथि डालनी है। तिथि को मेंशन करने के लिए आप लोग यहाँ पे कैलेंडर पे जाएंगे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जिस भी डेट में गर्भवती महिला की डिलीवरी हुई है आप लोग उस डेट को मेंशन कर लेंगे। एंड उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपको दिया जाए प्लेस ऑफ डिलीवरी। तो आपकी गर्भवती महिला की डिलीवरी कहाँ हुई है, होम पे हुई है यानी घर पे हुई है, तो आप लोग फर्स्ट ऑप्शन क्लिक करेंगे। यदि हॉस्पिटल में हुई है, कहीं अन्य जगह हुई है, तो आप लोग यहाँ पे सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद है जेंडर, यानी बेबी का क्या जेंडर है, यहाँ पे गर्ल या बॉय आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद है चाइल्ड बर्थ वेट, यानी जन्म के समय बच्चे का वेट कितना है आप लोग उसको यहाँ पे मेंशन करेंगे। एंड उसके बाद जन्म के समय जो हाइट है, हाइट को भी यहाँ पे आपको दर्ज करना है। और उसके बाद आपको नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। और जैसे आप लोग प्रोसीड वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको जीरो से सिक्स मंथ की कैटेगरी में भरने के लिए भी जस्ट फॉर्म आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। एंड इसमें आपकी आधी जानकारी फिल होगी, जो भी जानकारी यहाँ पे नहीं फिल की है वो आप लोग उसको भर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे बच्चे का नेम डालना होगा, यदि बच्चे का नेम नहीं डाला है तो आप लोग उसमें यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे आपकी आधार डिटेल्स पूरी फिल होगी। एंड यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, तो यहाँ पे आप लोग कैटेगरी सेलेक्ट कीजिएगा। एंड उसके बाद नीचे आपको रेसिडेंट टैप यानी परमानेंट है या टेम्परेरी है वो ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी जानकारी यहाँ पे दर्ज नहीं की है आप लोग उस जानकारी को दर्ज कर सकते हैं, बाकी जानकारी यहाँ पे आपको ऑलरेडी फिल मिलेगी। एंड उसके बाद आप लोग नीचे जानकारी को फिल करके फॉर्म को सबमिट कीजिएगा। तो इस प्रकार से आपकी फॉर्म अभी प्रोसेसिंग में चल रही है। तो यहाँ पे कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके फ़ोन में नेटवर्क इशू होता है, तो आप लोग वेट कीजिएगा। एंड यहाँ पे आप लोग फिर से अपने होम पेज पे आ जाएंगे। तो फिर से हम लोग होम पेज पे आ गए हैं। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी तक लाभार्थी शो नहीं हो रहा, तो आपको यहाँ पे कुछ देर तक वेट करना है। चौबीस घंटे के अंदर ये आपका लाभार्थी शो हो जाएगा। आपको पुनः रजिस्ट्रेशन नहीं करना है इसका। कोई भी लाभार्थी पोषण ट्रैकर में आपका पंजीकृत नहीं हो पा रहा है तो सबसे पहले आपको उसको स्टोरेज डिलीट करना है। एंड उसके बाद आपको एक ही बार लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पे अभी तक लाभार्थी शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यदि आपका लाभार्थी फिर भी शो नहीं हो रहा है तो आप लोग एक बार ऊपर आपको यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप लोग इस ऑप्शन को क्लिक कर सकते हैं। आप लोग इस ऑप्शन को दो तीन बार क्लिक कीजिएगा। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि हमने ऊपर रिफ्रेश वाले ऑप्शन को क्लिक किया तो यहाँ पे लाभार्थी शो होने लग गया। अभी आपने देखा कि हमारे Lactating_mother में एक भी लाभार्थी शो नहीं हो रहा था, तो अभी हमने उमा आर्या नाम की गर्भवती महिला को यहाँ से ट्रांसफ़र किया तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लाभार्थी पंजीकृत हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि गर्भवती महिला में भी अभी इससे पहले दो ही संख्या थी, लेकिन जिस गर्भवती महिला को हमने यहाँ से स्तनपान महिला में ट्रांसफ़र किया है किया है वो गर्भवती महिला अभी तक यहाँ पे शो क्यों है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आप लोग जैसे यहाँ पे गर्भवती महिला को अभी हमने इसको स्तनपान महिला में ट्रांसफ़र कर लिया है एंड यहाँ पे वो लाभार्थी स्तनपान महिला में भी शो होने लगी है, लेकिन यहाँ पे दो दो जगह पे क्यों शो हो रही है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेम के ऊपर क्लिक करना। यहाँ पे आके आपको उसकी डिलीवरी डेट चेक करनी है। जिस भी डेट में आपने पोषण ट्रैकर में उनकी एलएमपी दर्ज की होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे उनकी डिलीवरी डेट भी मेंशन होगी। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे नौ ग्यारह दो हज़ार चौबीस को डिलीवरी डेट मेंशन हुई है। तो आज नौ तारीख है, नौ तारीख को ही हमने इसको धात्री महिला में ट्रांसफ़र किया है। जैसे ही कल की दस तारीख की डेट आएगी तो यहाँ पे ये गर्भवती से खुद ही रिमूव हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप लोग देखेंगे जिस आपकी डेट के अकॉर्डिंग ही लाभार्थी स्वयं ही हट जाएगा। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जीरो से सिक्स मंथ की कैटेगरी में भी हमने उसका रजिस्ट्रेशन किया तो यहाँ पे भी लाभार्थी शो होने लग गया है। तो सबसे पहले आप लोग को यही करना है कि आप लोग अपना डाटा क्लीन कर लीजिएगा पोषण ट्रैकर का, कि आपके पोषण ट्रैकर में यदि कोई भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करने के उपरांत शो नहीं हो रहा है या फिर आपको कभी-कभी यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का पेज वाइट दिखाई देता है, जो भी रजिस्ट्रेशन रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो रही है या फिर अन्य कोई पोषण ट्रैकर से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, तो आप लोग को अपना पोषण ट्रैकर का डाटा क्लियर कर लेना चाहिए। उसके उपरांत ही आप लोग का पोषण ट्रैकर का कार्य अच्छे से हो पाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी। यदि आपके लिए जानकारी हेल्पफुल रहती है, आप लोग इस प्रकार से करके ट्राई करते हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी वर्कर तक। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप सभी को इसी प्रकार की पोषण ट्रैकर के आने वाली समस्त जानकारियाँ सबसे पहले देखने को मिल पाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।